Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे BETNESOL INJECTION के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक USE के बारे में कि कौन से अलग-अलग कंडीशंस के अंदर ये इंजेक्शन को USE किया जाता है। साथ ही जानेंगे कि किस तरह से ये काम करता है, मतलब कि उसका वर्किंग, उसका DOSE वगैरह क्या होते हैं, साइड इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं, कौन से रूट से ये इंजेक्शन दिया जाता है, और जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान उसको USE करते हैं या नहीं, या फिर USE करते हैं तो कौन से अलग-अलग ऐसे कंडीशंस डेवलप होती है कि ये इंजेक्शन को USE किया जाता है प्रेगनेंसी के अंदर। तो जानते हैं डिटेल में BETNESOL INJECTION के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अब आप disease and medicine related course भी एक्सेस कर पाओगे कि जहाँ पे आप सभी मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर, उनके पीडीएफ, पीपीटीज वगैरह अफोर्डेबल प्राइस के अंदर एक्सेस कर पाओगे PharmaRocks के ऐप ऊपर। तो अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। कोई भी क्वेरी हो तो ये नंबर पे आप जो है वो व्हाट्सएप कर सकते हैं, 9016312020। तो आप समझते हैं BETNESOL INJECTION के बारे में। तो बेटनेसोल जो है ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन हम कह सकते हैं कि जो है एक स्टेरॉइड है कि जिसको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड स्टेरॉइड जो है वो कहा जाता है। और ये मेडिकेशंस के अंदर मेन जो कोई सॉल्ट कंपोजिशन हम देखें तो वो है BETAMETHASONE सोडियम फॉस्फेट, कि जिसको कहा जाता है स्टेरॉइडल एंटी इंफ्लेमेटरी ड्रग। तो BETNESOL INJECTION के अंदर जो कोई कंपोजिशन है तो वो हम कह सकते हैं कि उसके अंदर प्रेजेंट है स्टेरॉइड। और स्टेरॉइड के अंदर जो मेडिकेशंस होते हैं अलग-अलग कि जिसके में से इसके अंदर जो BETAMETHASONE है और उसके बहुत सारे ऐसे बेनिफिट्स है कि जो अलग-अलग डिसीज एंड डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने के लिए USE किया जाता है। और बेसिकली उसके पास एंटी इन्फ्लेमेटरी एक्शंस होती है और ये स्टेरॉइड क्लास का स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग जो है वो कहा जाता है। तो बेटनेसोल जो है उसका ब्रांड नेम है और सॉल्ट कंपोजिशन जैसे मैंने आपको बताया तो वो है BETAMETHASONE सोडियम फॉस्फेट, जो जीएसके का प्रोडक्ट है कि जो ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल्स जो है ये उसके मैन्युफैक्चर है। और ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन के बारे में हम जाने जीएसके के बारे में तो ये एक ब्रिटिश मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स, अ, ब्रेंटफोर्ड के अंदर है, इंग्लैंड के अंदर। और उसके बहुत सारे अलग-अलग जो प्लांट्स है वो इंडिया में भी अवेलेबल है। तो ये मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी और उसी का ये प्रोडक्ट है बेटनेसोल।
तो BETNESOL INJECTIONS के बारे में हम और डिटेल में जानें तो ये ऐसा इंजेक्शन के जो ऐसे अलग अलग कंडीशंस कि जहाँ पे मेनली इन्फ्लेमेशन होता है, कि जो हम कहते हैं कि सूजन होती है, और, और ये सूजन होने के रीजंस कई बार ऑटो इम्यून कंडीशंस होती है, इन्फ्लेमेटरी डिसीजेज वगैरह होती है कि जिसके कारण आपको सूजन वगैरह होती है। फिर ये इंजेक्शंस को अलग-अलग ऐसे कंडीशंस कि जैसे कि आपको स्वेलिंग हुई है, सूजन हुई है, रेडनेस जैसी कंडीशन है, पेन हो रहा है, तो ये मेडिकेशंस क्या कर रहे हैं कि जो पेन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो मेडिएटर्स होते हैं, रेडनेस, स्वेलिंग, मतलब कि जो इन्फ्लेमेशन और सूजन के लिए और उनके साथ एसोसिएटेड जो पेन होती है, जलन वगैरह होती है, तो उसके लिए के लिए रिलेटेड जो मेडिकर्स, मेडिएटर्स होते हैं, केमिकल्स होते हैं कि जो रिस्पॉन्सिबल बनते हैं ये सभी कंडीशंस के लिए, तो उनको ब्लॉक करके अपनी इफेक्ट देती है और प्रिवेंट करती है release of substance that cause inflammation की। इन्फ्लेमेशन करने के लिए ऐसे सब्सटेंसेस या फिर जो केमिकल्स हम कहते हैं, मेडिएटर्स जो रिलीज होते हैं, उनको ब्लॉक करके अपनी जो है वो एक्शन देते हैं। तो ये है simple basic information about the BETNESOL injection. अब जानते हैं उसके बेसिक USE के कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस में आप उसको USE कर सकते हैं। तो एक तो एलर्जिक कंडीशंस के, समझो कि आपको कोई एलर्जी हो रही है और उसमें भी स्पेशली स्किन रिलेटेड जब एलर्जीज वगैरह होती है तो स्किन एलर्जीज को ट्रीट करने के लिए ये इंजेक्शन जो है वो USE किया जाता है। और दूसरा हम देखें तो ब्रीथिंग प्रॉब्लम, कि समझो कि आपको ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम हो रही है, डिफ़िकल्टी हो रही है ब्रीथिंग के अंदर, तो उस वक्त ये इंजेक्शन USE किया जाता है। फिर आर्थराइटिस के अंदर कि जो जॉइंट रिलेटेड हम पेन कहते हैं, जॉइंट्स जो होते हैं वहाँ पे सूजन है और पेन भी हो रही है, तो ऐसे कंडीशंस में भी ये इंजेक्शन USE किया जाता है। फिर जो रूमेटिक प्रॉब्लम्स होते हैं, स्किन डिसीजेज जो है वो बहुत सारी, उसमें भी समझो कि दूसरे कोई मेडिकेशन से ठीक नहीं हो रहा तो उस वक्त ये स्टेरॉइडल मेडिकेशन USE की जाती है। फिर सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस हो रही है, अस्थमा की कंडीशन है, फिर क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज़ कि जिसको हम सीओपीडी कहते हैं, तो सीओपीडी के इलाज में भी ये इंजेक्शन USE किया जाता है। ब्रेन के अंदर स्वेलिंग है आपको, या फिर आइज़ के अंदर पेन हो रहा है आफ्टर द आई सर्जरी, के आँखों की कोई सर्जरी हुई है और उसके बाद समझो कि पेन हो रहे हैं, तो उसके बाद भी ये इंजेक्शन जो है वो कई बार USE किए जाते हैं। तो ये हो गए उसके बेसिक USE. अब जानते हैं उसके प्रॉपर इंडिकेशंस। तो पहला जो है वो एलर्जिक स्टेट्स के, समझो कि पेशेंट को कोई एलर्जी वगैरह हो रही है बॉडी के ऊपर एलर्जिक रिएक्शंस हो रहे हैं तो दूसरे जब मेडिकेशन से ठीक ना हो रहा हो तो उस वक्त ये बेटनेसॉल का इंजेक्शन USE किया जाता है। फिर डर्मेटोलॉजिकल डिसीजेस मतलब कि जो हम कहते हैं कि स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स में इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। एंडोक्राइन डिसऑर्डर्स के अंदर भी कई बार प्रॉब्लम किया जाता, जो प्रिस्क्राइब किया जाता है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसीजेज वगैरह है, हीमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर्स है, नियोप्लास्टिक डिसीज़ वगैरह है, nervous system related problem, ophthalmic disease, renal related problem, respiratory diseases, rheumatic disorder. तो बहुत सारे नंबर ऑफ इंडिकेशंस है कि जो अलग अलग मेडिकल कंडीशंस हम कह सकते हैं कि जिसको ट्रीट करने के लिए ये इंजेक्शन USE किया जाता है। अब बात करें उसके प्राइस की, तो जब ये हमारा ये लेक्चर पब्लिश हो रहा है कि नाइन्थ अगस्त 2021 के अकॉर्डिंग टू उसकी जो प्राइस है वो फोर्टी रुपीज़ है टोटल एट इंजेक्शंस की। कि ये जो आप समझो कि खरीदते हैं इंजेक्शंस का पूरा बॉक्स, तो उसके अंदर आपको एट जितने इंजेक्शंस मिलेंगे, ऐसे एट एम्प्यूल्स जो है ये इंजेक्शंस के अंदर रहेंगे और ये सभी इंजेक्शंस के अंदर कंटेंट रहता है फोर मिलीग्राम रहता है मेडिसिन्स इन वन एम एल। तो ऐसे वन एम एल के समझो कि आप एट इंजेक्शन समझो कि परचेस करते हैं तो इन इंजेक्शन आपको पड़ेंगे फोर्टी रुपीज़ के अंदर। तो एक इंजेक्शन की समझो कि हम प्राइस लगाए तो वो रहेगी सिर्फ फाइव रुपीज़ की। एक एम्प्यूल जो आएगा उसका वो सिर्फ फाइव रुपीज़ का होगा, बिकॉज एट इंजेक्शंस के प्राइस अभी आप चेक करोगे तो वो होगी फोर्टी रुपीज़। तो एक सिंगल DOSE का इंजेक्शन पड़ेगा सिर्फ और सिर्फ फाइव रुपीज़ के अंदर की, जो काफ़ी अफोर्डेबल मेडिकेशन हम इसको कह सकते हैं। तो अब जान लेते हैं उसके DOSE के बारे में और कौन से रूट से USE किया जाता है। तो ये इंजेक्शन इस तरह से मसल्स के अंदर इंट्रामस्कुलर भी दिया जाता है और साथों साथ वेन के अंदर इंट्रावास्कुलर वेनस भी उसको दिया जाता है, कि जिसको हम कहते हैं कि इंट्रावेनस इन्फ्यूजन्स के थ्रू भी दिया जाता है या फिर इंट्रावेनसली डायरेक्टली वेन में भी ये इंजेक्शन दिया जाता है। तो एडल्ट के अंदर हम उसके DOSE की बात करें तो ये इंजेक्शन का जो मेन स्ट्रेंथ है वो है फोर एम जी पर एम एल। मतलब कि समझो कि किसी पर्सन को आप वन एम एल जितना मेडिकेशंस देते हैं तो फोर मिलीग्राम BETAMETHASONE जो है उसकी बॉडी के अंदर एंटर होगा। तो यूजली चार से लेकर ट्वेंटी मिलीग्राम BETAMETHASONE जो है वो एडमिनिस्टर्ड किया जाता है स्लो आईवी इंजेक्शन से हाफ टू वन मिनट के thirty minute thirty seconds, half minute मतलब कि थर्टी सेकंड या फिर सिक्सटी सेकंड का टाइम इंटरवल में, मतलब कि इतना टाइम जो है वो आपको लगाना है ये इंजेक्शन देते समय, मतलब कि स्लोली जो है वो इंजेक्शन दिया जाता है पेशेंट की वेन के अंदर, कि जिसको हम कहते हैं इंट्रावेनस इंजेक्शन की इस तरह से।
तो एक एम एल जितना समझो कि आप डिलीवर करते तो उसके लिए एटलीस्ट जो है वो आप सिक्सटी सेकंड लगा सकते हैं या फिर थर्टी सेकंड लगा सकते हैं ये मेडिकेशंस को बाय वेन के थ्रू एडमिनिस्ट्रेट करने में। उसी तरह से समझो कि इंट्रामस्कुलर भी USE किया जाता है तो भी सेम DOSE जो है वो दिया जाता है। तो मिनिमम जो है वो फोर मिलीग्राम पर डे या फिर मैक्सिमम ट्वेंटी मिलीग्राम पर डे जितना DOSE जो है वो आप USE कर दे। तो मिनिमम DOSE हम देखें तो फोर एम जी जितना जो है वो पर डे जो है वो USE किया जा सकता है और मैक्सिमम जो है वो पेशेंट के कंडीशंस के according to twenty milligram per day जितना जो है वो USE किया जा सकता है। मतलब कि आपको फोर एम जी जितना ही पर डे इंजेक्ट करना है तो उस वक्त सिर्फ एक ही इंजेक्शन देना सही रहेगा और समझे कि ट्वेंटी मिलीग्राम जितना एडमिनिस्टर करना है तो उस वक्त एटलीस्ट पाँच इंजेक्शन या फिर पाँच एम एल जितना कंटेंट जो है वो डिलीवर किया जाता है। बट ये एक ही टाइम पे नहीं दिया जाता, प्रॉपर टाइम इंटरवल के, मतलब कि एक या दो इंजेक्शन्स के बीच में कि एक इंजेक्शन देने के बाद समझो कि जब आप सेकंड इंजेक्शन देते हैं तो at least four to six hour का जो है वो गैप होना चाहिए बिटवीन द टू इंजेक्शन के। दो इंजेक्शन्स के बीच में एटलीस्ट आप चार से लेकर छः घंटे का टाइम इंटरवल रखने के बाद ही दूसरा जो है वो DOSE पेशेंट को देना चाहिए। तो सिंपली मैं समझाता हूँ कि आपने समझो कि सुबह आठ बजे पेशेंट को कोई इंजेक्शन दिया है ये और ये एडमिनिस्टर किया है वन एम एल जितना, तो एटलीस्ट उसके चार घंटे या फिर छः घंटे के बाद मतलब कि दूसरा जो है वो आप दो बजे जो है वो दूसरा इंजेक्शन या फिर दूसरा DOSE जो है वो दे सकते हैं वन एम एल का। उसी तरह से उसके एग्जैक्ट और छः घंटे बाद मतलब कि आठ बजे के आसपास, आठ बजे के आसपास जो है वो आप उसका थर्ड DOSE दे सकते हैं। तो इस तरह से प्रॉपर छः घंटे या फिर चार घंटे का टाइम इंटरवल जो है वो रखना चाहिए दो DOSE के बीच में। Dose can be repeated three और फोर टाइम्स इन ट्वेंटी फोर आवर्स के। ट्वेंटी फोर आवर्स में आप तीन टाइम उसको रिपीट करें या फिर फोर टाइम जो है वो रिपीट कर सकते हैं based on a patient condition पर। ध्यान ये रखना है कि सिर्फ वन एम एल जितना ही एक टाइम पे जो है वो इंजेक्ट करना चाहिए कि जिससे कोई SIDE EFFECT ना हो और कोई दूसरे रिएक्शंस ना हो पेशेंट्स के ऊपर। अगर पीडियाट्रिक पॉपुलेशन में समझो कि उसको USE किया जाता है, मतलब कि बच्चों के अंदर USE किया जाता है, तो समझो कि वन ईयर का चाइल्ड है या फिर वन या फिर उससे भी कम एज है, तो उस वक्त सिर्फ वन मिलीग्राम जितनी मेडिकेशंस दी जाती है पर डे, मतलब कि zero point twenty five M L जितना ही ये कंटेंट दिया जाता है। वन टू फाइव ईयर जितनी एज है तो टू मिलीग्राम मतलब कि ये इंजेक्शन आप ये वाला USE करते हैं फोर एम जी पर एम एल, तो उस वक्त सिर्फ point five zero M L जो है वो डिलीवर किया जाएगा। फिर ज़ीरो टू ट्वेल्व ईयर्स से तो फोर एम जी मतलब कि वन एम एल जितना, और ये DOSE भी सेम जो है वो रिपीट किए जा सकते हैं थ्री टाइम्स या फिर four times in a twenty four hours. So patient की कंडीशंस के अकॉर्डिंग टू DOSE जो है वो USE किया जाए, तो ये खास ध्यान रखिए कि पीडियाट्रिक पॉपुलेशन में क्या DOSE है एज वेल एज एडल्ट्स के अंदर। फिर समझते हैं उसके मैकेनिज्म। तो BETAMETHASONE जो हमने समझा कि वो एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है, और कॉर्टिकोस्टेरॉइड की जो हम इफेक्ट देखें तो वो होती है anti inflammatory and immunosuppressant effect जो है वो उनकी रहती है। तो ये क्या करते हैं, ऐसे मेडिएटर्स की जो रिस्पॉन्सिबल है इन्फ्लेमेशन के लिए उनको इनहिबिट कर देते हैं। कि ऐसे मेडिएटर्स को समझो कि प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज हो रहा है और वो रिस्पॉन्सिबल बन रहा है सूजन के लिए, पेन के लिए, तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन की जो इफेक्ट होती है उसको इनहिबिट कर देंगे। ऐसे ही जितने भी पेन के मेडिएटर्स, इन्फ्लेमेशन के मेडिएटर्स जो होते हैं सूजन के लिए, सभी को ब्लॉक करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। तो ये जो मेडिकेशंस क्या करते हैं, स्पेशली ऐसे सेल की जो इन्फ्लेमेटरी सेल्स होते हैं और वहाँ पे जो केमिकल रिलीज होते हैं कि जिसको इन्फ्लेमेटरी मेडिएटर्स कहा जाता है, तो उनकी इफेक्ट को ब्लॉक कर देती है या फिर रिड्यूस करके ये अपनी इफेक्ट देता है। अब समझते हैं उसके SIDE EFFECT के कौन से अलग अलग SIDE EFFECT डेवलप हो सकते हैं। तो समझो कि जहाँ पे इंजेक्शन दिया जाता है तो वहाँ पे वो साइड पे रिएक्शंस हो सकते हैं कि समझो कि आपको इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन दिया गया है या फिर इंट्रा वेनस दिया गया है डायरेक्टली वेन के अंदर, तो उस वक्त ये इंजेक्शन साइड पे आपको पेन हो सकता है, स्वेलिंग मतलब कि सूजन हो सकती है या फिर रेडनेस हो सकती है कि ये एक कॉमन SIDE EFFECT है ये इंजेक्शन के। तो इंजेक्शन साइड पे ऐसे रिएक्शन जो है वो हो सकते हैं कि अगर आप ये इंजेक्शन को इंट्रामस्कुलर या फिर आईवी दोनों तरीके से लगाने पर ये इंजेक्शन साइड के रिएक्शंस देखने को मिलती है। इंसोमनिया मतलब कि पेशेंट को कई बार नींद नहीं आती लेट नाइट तक। वर्टिगो मतलब कि कई बार चक्कर आ जाते हैं। वेट गेन हो सकता है। इम्पेयर स्किन हीलिंग कि समझो कि स्किन रिलेटेड ऐसे कोई इश्यू है तो उनकी हीलिंग को जो है वो अल्टर कर सकता है। डिप्रेशन में जा सकता है पेशेंट के, समझो कि हायर DOSE आप लंबे समय तक लेते रहते हैं तो उससे आपके मेंटल हेल्थ के ऊपर असर पड़ सकती है। हाइपरटेंशन मतलब कि ब्लड प्रेशर जो है वो पेशेंट का रिड्यूस हो सकता है कि अगर काफ़ी हायर DOSE के अंदर ये USE किया जाए। फिर इंक्रीज़ करती है एपेटाइट की, ये मेडिकेशन उसके SIDE EFFECT के तौर पे एपेटाइट इंक्रीज़ करते हैं, मतलब कि ये इंजेक्शन की थेरापी आपके ऊपर चालू है तो उस वक्त पेशेंट को जो है वो भूख ज़्यादा लगती है। फिर कई बार इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाता है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स देखने को मिलती है, हेयर ग्रोथ जो है वो एबनॉर्मल हो जाती है, ब्लड शुगर लेवल जो है वो इंक्रीज़ करवा सकता है, कई बार बोन मसल एंड जॉइंट के अंदर पेन हो सकती है, गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर या फिर स्किन डिसऑर्डर हो सकती है कि अगर उसको हाई DOSE के अंदर जो है वो लंबे समय तक आप USE करें। तो ये SIDE EFFECT तभी देखने को मिलते कि जब हायर DOSE में USE किया जाता है। जैसे हमने बात की कि फोर एम जी से लेकर ट्वेंटी एम जी पर डे जो है वो आप USE कर सकते हैं। तो फोर एम जी हो गया उसका मिनिमम DOSE और ट्वेंटी एम जी जो हो गया उसका मैक्सिमम DOSE. पर उससे भी ज़्यादा DOSE के अंदर आप उसको USE करवाते हैं और लंबे समय तक USE होता है तो ये सब SIDE EFFECT जो है वो और ज़्यादा सीवियर हो सकती है पेशेंट के लिए। अब समझते हैं कॉन्ट्रा इंडिकेशंस के कौन से कंडीशंस में USE नहीं करते। तो पहले कंडीशन की प्रेगनेंसी के दौरान USE करना जो है वो अनसेफ है, because FDA के अकॉर्डिंग टू जो है वो कैटेगरी जो है उसकी सी कैटेगरी के अंदर है कि प्रेगनेंसी कैटेगरी सी के अंदर ये मेडिकेशन आता है। और ऐसे पेशेंट की जिनको किडनी डिसीज है उनके लिए भी प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ जो है वो USE किया जाता है। फिर आपको हाइपर सेंसिटिविटी या फिर आपको ये इंजेक्शन लेने के बाद तुरंत ऐसे एलर्जिक रिएक्शंस होने लगते हैं और ऐसे कोई आपकी पास्ट मेडिकल हिस्ट्री है तो ज़रूर से आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को बताना चाहिए कि जिससे उसका कोई अल्टरनेटिव मेडिकेशन आपको सजेस्ट करें। फिर ऐसा ट्यूबरकुलोसिस के जो अनट्रीटेड है या फिर इनएक्टिव टीबी के पेशेंट है तो उनको भी ये इंजेक्शन नहीं देनी चाहिए। फिर हर्पिस सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन है आँखों का तो भी USE ना करें। इन्फेक्शन है कोई फंगस के कारण तो भी ये इंजेक्शन USE नहीं किया जाता। और ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर आपके थायराइड हार्मोन्स के जो लेवल है वो काफ़ी कम है तो ऐसे कंडीशन में भी ये इंजेक्शन को USE नहीं करनी चाहिए। फिर अब बात आती है कि प्रेगनेंसी के दौरान उसको USE करे या ना करे। तो जब ऐसे कंडीशन है कि बेनिफिट जो है वो ज़्यादा है कि प्रेगनेंसी के अंदर कई बार ऐसे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं तो उस वक्त बेनिफिट्स ज़्यादा है कंपेयर टू द रिस्क, तो उस वक्त ये इंजेक्शन जो है वो दिया जाता है कि रिस्क कम है और बेनिफिट ज़्यादा है कि ये इंजेक्शन USE करने से प्रेगनेंसी के कुछ ऐसे कॉम्प्लिकेशंस के जहाँ पे आपको बेनिफिट हो सकते हैं ओवर रिस्क, तो उस वक्त ये इंजेक्शन USE किया जाता है कि जैसे कुछ हम कंडीशन देखेंगे तो पहली कंडीशन ऐसे है कि जैसे कि high risk of preterm birth, कि जिसको हम कहते हैं कि पूर्व प्रसव की स्थिति, कि जो नॉर्मल समझो कि प्रॉपर प्रेगनेंसी के वीक जो हम कंसीडर करें तो जो 40 वीक्स का जो प्रॉपर टर्म होता है कि प्रेगनेंसी का जो टर्म हम कहें तो 40 वीक्स का जो है वो नॉर्मल टर्म है, बट उससे पहले समझो कि प्रसव हो जाता है तो समझो कि लेबर हो जाता है अराउंड 32 से 35 वीक्स के आसपास, या फिर ऐसे कंडीशंस डेवलप होती है कि उस वक्त अभी बेबी जो है वो प्रॉपर डेवलप नहीं हुआ, या फिर उसके लंग्स अच्छे से डेवलप नहीं हुए, और या फिर उसके हार्ट अच्छे से डेवलप नहीं हुआ अभी तक, लंग्स या फिर ब्रेन जो है वो प्रॉपर नहीं डेवलप हुआ बिकॉज अभी 32 या फिर 35 वीक्स के प्रेगनेंसी पीरियड है। और उस वक्त ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस हुई है कि जैसे कि प्री मैच्योर रप्चर हो चुका है मेम्ब्रेन्स का, या फिर ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो चुका है, या फिर प्री टर्म लेबर की कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस हुई है, तो उस वक्त ये इंजेक्शन को दिया जाता है कि जैसे कि आप यहाँ पे देखो किस तरह से अंदर एमनियोटिक ये फ्लूइड है, यहाँ पे आप फीटस देख रहे हैं, और समझो कि किसी भी तरह से ये समझो कि मेम्ब्रेन समझो कि रप्चर हो रहा है और ये एमनियोटिक फ्लूइड जो है वो बाहर आना स्टार्ट हो चुका है, या फिर दूसरे को ऐसे कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं कि जिसके कारण ब्लीडिंग हो रही है और प्री टर्म लेबर या फिर प्री टर्म बर्थ की कंडीशन जो है वो प्रोड्यूस हो चुकी है, तो उसको हम कह सकेंगे कि रिस्क डेवलप हो चुका है। तो उस वक्त ये इंजेक्शन लेने से क्या फ़ायदा होता है वो समझिए। तो ये इंजेक्शन क्या करेगा कि अगर आप ये इंजेक्शन्स देते हैं तो लंग्स जो है वो अच्छे से डेवलप हो जाएंगे, कि जो बेबी डेवलप हो रहा है तो उसके लंग्स अच्छे से डेवलप हो गए कि अगर प्री टर्म लेबर का रिस्क है तो उस वक्त ये इंजेक्शन दिया जाता है कि जब रिस्क जो है और उसके सामने बेनिफिट्स मिल सकते हैं ये लंग्स के प्रॉपर डेवलपमेंट में of a baby, but only given if the benefits outweigh the risk. जैसे मैंने आपको बताया कि रिस्क के कंपेयर में बेनिफिट्स ज़्यादा है तो उस वक्त ये USE किया जाता है। और उसके DOSE के बारे में हम समझे तो जो है इंजेक्शन के टू इंजेक्शंस जो है वो अराउंड ट्वेल्व मिलीग्राम जितने DOSE के दिए जाते हैं प्रॉपर टाइम इंटरवल के ऊपर, और depend on the patient condition के पेशेंट की कंडीशन कैसी होती है उसके ऊपर गायनेकोलॉजिस्ट जो है उसका DOSE जो है वो सजेस्ट करते हैं। तो ये था हमारा special VIDEO LECTURE about the BETNESOL INJECTION। तो ऐसे ही मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर्स अटेंड करने के लिए डाउनलोड करिए PHARMAROCKS की ऐप, कि जहाँ पे आप मेडिसिन रिलेटेड लेक्चर अटेंड कर पाओगे, उनके पीडीएफ एंड पीपीटीज एक्सेस कर पाओगे कि जो आप नोट्स वगैरह बना सकते हैं और सीखे डिसीज एंड उनके ट्रीटमेंट्स के बारे में अफोर्डेबल प्राइस के अंदर एक साल तक। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series and VIDEO LECTURE PHARMAROCKS के ऊपर। कोई भी क्वेरी हो तो ये नंबर पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो Android user Android app download करेंगे, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो good luck and all the best.